नमस्कार दोस्तों OCN Network में आपका स्वागत है हमारा और आपका अनुभाव क्या कहता है हमने ये देखा है कि जो जितनी तेजी से उपर जाता है वो उससे कई गुना गती से नीचे आता है और ऐसे अनेक उधारण है इतिहास में भी हाल का जो राजनितिक घटना करम है यानि आजादी के बाद का उसमें भी अनेक द्रश्टानत आपको ऐसे मिल जाएंगे कि कोई बहुत तेज गती से आगे बढ़ा चमका और फिर अचानक तूटा और बिखर गया जो मंद गती से संगर्स के साथ आगे बढ़ते हैं और सबसे स्रेश्टुदारन तो खरगोस और कच्छवे के बीच में जो दोड़ हुई थी उसका है वैसा ही राजनीती में भी मान सकते हैं अरविंद केजरिवाल और उनकी पारिटी का जो उभार था जो जन्म था वो अन्ना हजारे के भ्रस्टा चार विरोधी उस आंदोलन के गर्ब से बाहर निकला था सामने आया था जो लोकपाल की लड़ाई को लेकर के दिल्ली की सडकों पर बैंगलूरी में मुंबई में कॉलकता में देशवर के महानगरों में जो यूथ सडकों पर निकल पड़ा था तो वहां से इन् ने फाइदा उठाया और फाइदा किस किस का नहीं उठाया इन्होंने कैसे कैसे लोग इनके साथ नहीं थे शांति भूशन उनके बेटे परशांत भूशन किरण वेदी जनल वीके सिंग इसके आलावा बहुत सारे ऐसे चेहरे जो अलग-अलग रज्यों में अलग-अलग संगठनों के जरिए एंजी ओं के जरिए जो सामाजिक आर्थिक मुद्दे थे उनको उठा रहे थे और संगर्श कर रहे थे ऐसे अनेक चेहरे अब हमें और आपको याद आ रहे हैं जो अलग-अलग क्षेत्रों से जुड़े हुए थे और एक संभावना देख करके एक उम अमीद देख करके इनके साथ आए लेकिन उनके साथ इन्होंने क्या किया ये अब किसी से दबा छिपा नहीं है चाहे वो मिलिटरी के बैक ग्राउंड से एडमिरल राम डोस आये हों जिनको इन्होंने इंटरनल लोकपाल नियुक्त कर दिया था चाहे बहुत सारे चेहरे अ कहां अन्ना हजारे को इन्होंने सम्मान देना ही बंद कर दिया क्योंकि अन्ना हजारे ने शुरू में कुछ नुक्ता चीनी की थी उसके बाद आप देखिए अन्ना हजारे का क्या हस्र हुआ है चुप करके बैठे हुए हैं और बहुत सारे लोग सवाल खड़े करते हैं कि अन्ना हजारे ने पता नहीं महाराष्ट में कितने मंत्रियों की बली ली, कहां कहां उन्होंने अंशन किये और सरकारों को मजबूर कर दिया, जुकने के लिए, अपनी नीती बदलने के लिए, और आज उनके चेले चपाटे, ब्रश्टाचार के, कदाचार के, गंभीर में घिरे हुए हैं, घोटालों में घिरे हुए हैं, और वो आपराधिक चुप्पी साधे हुए हैं, ऐसे अनेक लोग, जो इनके सहयोगी हुआ करते थे, उनको बे इज्जित करके, इन्होंने पहार का रास्ता दिखाया, उनमें योगिंदर यादव भी, परशांत भूश भी, आशीश, खैतान, आशुतोश, कुमार विश्वास, एक गांधी थे, बहुत सारे लोग जिनको इन्होंने निकाल बाहर किया, और ऐसे ऐसे लोगों को राज्ज सभा में भेजा, जिनका आम आदमी पारिटी के लिए कोई कंट्रिव्यूशन, मतलब इसकी अस्थापना से लेकर के, और बाकी चीजों के लिए नहीं था, हाँ उनका कंट्रिव्यूशन धनका जरूर रहा होगा, जिसके बल पर उनको राज्ज सभा में भेजा गया, तो ऐसे लोगों के कंधों पर सवार होकर के, ये दिल्ली के मुख्यमंत्री बने, लेकिन जब मुख्यमंत्री बन गए, तो बहुतों को तो बे इज्जत करके लात मार करके पार्टी से बाहर कर दिया इनोंने, क्या-क्या वादे इनोंने किये थे, दिल्ली को पैरिस बना देंगे, क्या-क्या सपने दिखाये थे पबलिक को, जरा उसको भी याद कर लीजिए, और जब उन वादों को प कामले में अडंगा लगाती है क्या जब चुनाव लड़ रहे थे दिल्ली विधान सभा के लिए इनको पता नहीं था कि जो दिल्ली की विधान सभा है या दिल्ली में जो सरकार बनती है वो केंदर के अधीन ही काम करती है उसके सीमित अधीकार है उसके पास पुलिस भी नहीं है उसके पास कई दूसरे डिपार्टमेंट भी नहीं है वो केंदर के अधीन रहते हैं लेकिन इन्होंने तमाम ड्रामे बाजी और कौन-कौन से LNG से इन्होंने सिंग नहीं भीडाएई चाहे नजीब जंग हों चाहे बेजल हों या अब सकसेना साब हों हर LG के साथ इन्होंने फंगे लिए और गंदी जवान का फरियोग विदाहान सभा के पटल पर खड़े होकर के अनेक बार इन्होंने केंद्र सरकार के परती, मोधी सरकार के परती, एलजी के परती इन्होंने इस्तमाल किया और जो फिरी की राजनी थी की दिल्ली में भी बार बार चुनाव जीतना या पंजाब में भी सरकार बना लेना केवल फिरी फिरी का लालस देकर के पबलिक को एक तरीके से बेवकूप बनाने का काम किया हर पारिटी, हर पारिटी के नेता भ्रहष्ट हैं, अलग-अलग सेक्टर के लोगों के खिलाप इन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस, लाइव प्रेस कॉन्फरेंस करके इन्होंने आरोप लगाए और एक माहौल बनाया कि जैसे पूरे देश में और शायद पूरी दुनिया में यही दूद के धुले हुए हैं, और बाकी तो सब बेइमान हैं, कितने इनके करीबियों पर मुकदमे कायम हुए हैं, कितने लोग जेल भेजे गए हैं, बाद में जमानत पर छूटे और उनके ट्रायल हो रहे हैं, उनमें कुछ को सजा भी हुई, कोई अंदाजा भी नहीं है, कई विधायक, कई मंत्री इनके, कई इनके करीबी, और सबसे बड़े तो सतेंदर जेन, जो इनकी तिकड़ी मशुहूर थी, सतेंदर जेन, मनीश सिसोधिया और अरविंद केजरिवाल, इन तीनों के बीच ही सारी गालमेल होती थी, सारी योजनाय बनती थी, और ये कैसे कि इन चीजों को मैनेज करना है, सुकेश चंदर शेखर के आरोप, आपने सुनी लिये होंगे, एक के बाद एक कई चिठिया उनने जारी की, जो खुद ठग है, ऐसे ठग से भी इनोंने अगर साठ करोड रुपया ठग लिये हैं, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि ये किस तरहा की सरकार चलाते आ रहे हैं, उस मामले की भी जाच के आदेश, LG अल्रेडी दे चुके हैं, सुकेश चंदर शेखर का कहना ये है, कि 10 करोड रुपया तो सतेंद्र जैन ने प्रोटेक्शन मनी के रूप में ले लिया था, कि अगर जेल में सुरक्षित रहना है, और काते करनी है, एश की जिन्दगी जीनी है, तो आपको 10 करोड रुपया देना पड़ेगा, और कुल मिला करके 60 करोड रुपय देने की बात उसने की है, कि 50 करोड रुपया मुझसे पारिटी कोश के लिया गया, ताकि ये पंजाब में, गोवा में, दूसरी जगहों पर इले अरविंद केजरिवाल देखते रहे और उनके संगी साथी भी, मीडिया का जिस तरीके से दुरुपयोग इन लोगों ने किया है, मीडिया को जिस तरीके से इनोंने एक तरीके से खरीदा है, अपना गुलाम बना करके रखा है, और जिस रुणनीती के तहत ये लोग उनको विज्यापन जारी करते हैं और अपनी जो रैलियां होती है, सभाय होती है, कारिक्रम होती है, प्रेस कॉन्फरेंस होती है, उनका लाइव पर सारण कराते हैं, अवाधित बिना रोक के, ऐसा तो पूरे देश में और कोई मुख्यमंतरी और कोई सरकार कर ही नहीं पाया, ऐस इस सोधिया ही इस देश के अकेले उपमुख्यमंतरी थोड़ा है, जिनकी सारी प्रेस कॉन्फरेंस अवाध रूप से परसारित होती हैं टेलिवेजन चैनलों पर, और वो भी जो सोकोल्ड राष्टी है, मीडिया है, उसके चैनलों पर, चाए हिंदी के हों, चाए अंग्र प्रेटी और उसकी सरकार खरीचती है, दूसरे, अगर हम केवल मनीश सी सोधिया की बात करें, बात तो सतेंदर जयन की भी करनी चाहिए, जो 30 मई को ग्रफतार हुए थे 2022 में, और ये कहते हैं कि सतेंदर जयन को भी फंसाया गया है, उन पर तो कोई आरोप ही नहीं है, उनक मनीश सी सोधिया के बारे में भी ये ही राग अलाप रहे हैं, इनके खिलाप तो कोई सबूत ही नहीं है, ईजनसी के पास, इनको तो फरजी तो पर फंसाया गया है, इनको तो जब्रन राजनीतिक वदले की भावना से हैं, तो अगर उन पर कोई केस ही नहीं है, यानि नहीं हुए इससे भी बड़ा प्रश्न है नो दस महिने से जो आदमी जेल में बंद है तिहार जेल में बंद है और जिसके तमाम तरह के CCTV फुटेज भी आ गए कि महां मसाज करवा रहे हैं वो मालिश करवा रहे हैं एश कूट रहे हैं पैक्ड फो भोजन उनके लिए जाता है चाहे फाइव स्टार से या घर से वो प्राप्त करते हैं कई उनके सेवा में सेवक लगे हुए हैं ऐसे व्यक्ति को बेशर्मी के साथ मंत्री पद पर बनाए हुए थे और यही राग अलापा जा रहा है मनी सिसोधिया के बारे में उन्होंने तो कोई अपराद नहीं किया ह है उन पर तो कोई आरोप नहीं है मेरे पास डीटेल जानकारी है इस पर मैं एक अलग से प्रोग्राम बना करके बताऊंगा कितने गंभीर एलिगेशन मनी सिसोधिया के खिलाफ हैं नई आबकारी नीती में किस तरीके से सैंकडो करोड रुपया इन्होंने अंडर टेबल ल इसके अलावा किस तरीके से शराब कारोबारियों को इन्होंने चार नियम तोड करके छूट दी दिल्ली सरकार के राजकोश को नुकसान पहुँचाया बहुत सारे फोन नश्ट कर दिये जिन से ये सब वारता लाफ हुई थी और साजिश्य रची गई थी एक पुराने एक तब के IS जो आवकारी डिपार्टमेंट में ही थे एक इनके करीबी कारोबारी उनके बयान है और बहुत सारी चीज़ें अब CBI के हाथ लग चुकी हैं तो ये बच नहीं सकते हैं चाहे सुकेस चंदरशेखर के आरोफ हों 60 करोड रुपया रिश्वत लेने के चाहे इसमें 100 करोड रुपया दक्षिन की एक कंपनी से पकड़ करके और फिर उनको लाब पहुंचाने के आरोफ हों बहुत सारे मामलों में ये बहुत बुरी तरह से घिरे हुए हैं और जूट फरेब जो मैंने आज का हेडिंग भी लगाया है जो लंबे समय तक आपको कम से कम सियासत मे तो नहीं टिकने देंगे जिसके बेस पर ये लोग काम्याबियां हासिल करते हैं शोटकट्स अपना करके जूट फरेब क्या आप इनकी सारी प्रेस कोंफेंस देख लीजिए इनकी सभाएं देख लीजिए इनके परदर्शन की जो तक्तियां हैं वो देख लीजिए कहीं भ दुनिया का बहत्रीन सिक्षा मंत्री, मनीश सिसोधिया, बच्चों का भविश्य समारने में लगे हुए थे, कितने लाख बच्चों का और उनके परिवारों का, अठारे लाख बच्चों का, बीस लाख बच्चों का भविश्य समारने में लगे हुए थे, उनको ग्रिफतार करके मोधी सरकार ने जेल भिजवा दिया, बच्चों के भविश्य के साथ किलवाड कर रहे हैं, सिक्षा मंत्री के तोर पर तो उन पर अभी कोई आरोप लगा नहीं है, जहाँ चल रही है उनकी भी, जो आरोप लगे थे, लेकिन ये आवकारी नेती, यानि शराब बेचने के धंदे में, जो नौट कमाए गए हैं, ब्रस्टाचार किया गया है, उस मामले में इनको जेल भेजा गया, लेकिन होर्डिंग्स कैसे लेकर के परदर्शन किये जा रहे हैं, सिक्षा मंत्री तुझे सलाम, अर्विंद केजरिवाल से लेकर के, संजय सिंग दूसरे रागव चड़ा से लेकर के, जितने भी इनके नेता और परवक्ता हैं, सब बहतरीन सिक्षा मंत्री था, और बच्चों का भविश्य समारने में लगा हुआ था, उसको उठा करके जेल में डाल दिया, मतलब लोगों की आँखों में धूल जोहों कने की कोशिश, ज उठा करके मोधी सरकार ने जेल में डाल दिया, आरोप क्या थे, हवाला रैकेट का मामला, कलकत्ता की किसी फरम से करीब चार करोड रुपया, दिल्ली हवाला रैकेट से मंगाया गया, उससे यहां जमीने खरीदी गई, यानि काले धन का सफेद किया गया था, वो आरोप थ करीनिक बनवाने की वज़े से गरफता है, फिर अजी हम कटर इमानदार हैं, ये कटर इमानदार हैं, किसने बढ़िया कटर इमानदार हैं, अब सब के सामने ये चीजें, फिर क्या कभी आपने देखा, किसी नेता को ब्रस्टाचार में अरेष्ट किया गया हो, और अरेष् करते हुए लोगों का अभिवादन करते हुए और जो भाड़े की भीड जुटाई जाती है ऐसे धरने पर दरसनों के लिए नाटक नोटंकी करने के लिए उनके बीच हीरो की तरहें आप जा रहे हैं और उससे पहले लोगों की सहनुबूती अरजित करने के लिए अपने आपको कोई क्रांती कारी या देश वक्त सावित करने के लिए राजगाट जाना बापू की समाधी पर या यह कहना कि साब सरदार भगत सिंग भी तो देश के लिए लड़ते हुए जेल गए थे तो जेल जाने के लिए हम तयार हैं हम जेल जाने से डरते नहीं हैं ऐसे बहुत सारे मसलें हैं जो राष्ट हित से जुड़े हुए थे और इन लोगों ने अलग लाइन ली थी चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो एर स्ट्राइक हो अगनी वीर की भरती हो अनेका अनेक मामले केंद्र सरक के खिलाब यहां तेरे महिने तक अंदोलन चलवाया गया शाहीन वाग वो जो कांड किया गया था सडक रुकवा करके सो दिन तक धरने परदर्सन फिर धंगा जिनमें इनका एक पारशद पकड़ा गया ताहिर हुसेन ऐसे अनेक किस्से में गिनवा सकता हूं जब इन होने स जुड़े हुए मिले अनेक मामले ऐसे हैं तो सवाल सबसे बड़ा ये है कि इनके करीबी यानि अर्विंद केजरिवाल के दो करीबी अब जेल पहुंच रहे हैं एक अल्रेडी पहले है और एक आप मनिस्सिसोद्या पहुंच रहा है ऐसे में अब सवाल खड़े होने लगे हैं कि जो अर्विंद केजरिवाल दो हजार चोदा से ही इस देश का प्रधान मंतरी बनने के हसीन ख्वाब देखता आ रहा है क्या उसका राजनितिक अंत करीब आ गया है क्योंकि अब ही तो मनिस्सिसोद्या गिरफतार हुए हैं जो जानकार हैं उनका कहना ये है कि जिस त और जो अगले स्टैप होंगे सीवी आई के या एडी के ये जानने के लिए उनको इंट्रोगेट किया जाएगा मनिस्सिसोद्या को कि ये नई आपकारी नीती आप अपनी मर्जी से लाए थे या मुख्यमंतरी की कंसर्ट से लाए थे इसको जब आपने वापस लिया अपन चोदा फोन तो अकेले मनिस्सिसोद्या ने या तो नश्ट किये हैं या बदले हैं उनका जवाब देना पड़ेगा जो स्क्रीन शोट है चैट्स की उनका जवाब देना पड़ेगा इसलिए अर्विंद केजरिवाल भी इस मामले में बच नहीं सकते देर सबेर वो भी ग्र अभी के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें कमेंट करें वीडियो को शेयर भी करें अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में ल